भाई कोई भी बंदा नशे करे सस्ते तो इस लेवल के करे, नहीं तो ना करे। मतलब ये बंदा तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक बिरान न्यू pubg दो mobile gameplay वीडियो में, जिसमें यार हद से ज़्यादा ही गलत सीन होते हैं। ठीक है मतलब इसमें पूरा का पूरा सर्वर, हाँ मेरे को मिला के सब नशे में खेल रहे होते हैं, पूरा सर्वर। मतलब आप भी बोलोगे भैया ये क्या चल रहा है और ये क्यों चल रहा है, भाई कतई ज़्यादा ही गलत सीन होते हैं। और इस मैच में जो आखिरी बंदा बचा होता है यार, उसके साथ जो होता है ना भाई, यार किसी के साथ ना हो, वो बहुत ही गलत होता है। और हमारे ये भाई सीधा पोचंकी की छत पे लैंड करते हैं। और यार देखो मेरे पे शॉर्ट गन है, बंदा काफी दूर है, लेकिन ढीठ होने के कारण मैं दो चार गोली पटकाता हूं, बंदा धैड़ पैड नॉक और एक और उसी घर के अंदर है।
Enemies ahead.
और हमारे ये भाई यहाँ ठीपीपी लेके एकेएम के साथ बैठे पड़े होते हैं। और रोड के जो उस पार बंदा है यार, उसे कोई चैन ही नहीं है, मतलब वो बंदा उधर से शॉटगन पेल रहा है। तो यार कैसे रस ना करूं, उस पर करना ही पड़ेगा। तो मैं पहुँच जाता हूं इधर। अब पहले ये बंदा तो शॉटगन कतई धैड़ पैड़ पटकाता है, उसके बाद जब मैं एकेएम लेके चढ़ता हूं भाई भागने लगते हैं यार, ऐसे कैसे काम चलेगा भैया। और उतने में ये पीछे से बोट भी आ जाता है और सामने बंदे भी भाग रहे होते हैं मेरे, और ये इनकी पूरी की पूरी स्क्वाड खाली हो जाती है, है ना। और देखो पोचंकी में सिर्फ चार ही बंदे आए होते हैं, मतलब मुझे नहीं पता क्यों ऐसे सीन होते हैं, लेकिन यार पोचंकी कोई आने को राजी नहीं है आजकल। मतलब पहले होता था यार, एक टाइम था बोलते थे भैया प्लेन में भाई पोचंकी आओ तुम्हारी पेटी बनाएँगे, लेकिन यार अब कोई भी नहीं देखने को मिलता। मतलब रोजॉक और मिल्टा पावर में बंदे मिलेंगे भाई, वहाँ पे आठ आठ स्क्वाड मिल जाएँगी। और सेवरनी पूछो मत, दबा दबा के बंदे आते हैं, लेकिन यार पोचंकी कोई आता ही नहीं। तो क्या होता है यहाँ पे मुझे बस छह किल मिली है, मैं एक गाड़ी पकड़ता हूं जो कि ये जो सामने गराज होता है ये सस्ता सा यहाँ पे नहीं होती है ना। तो मैं भगता हूं, अंधा भगता हूं रोड में भैया, नंगे पांव भगता हूं, बड़ी मुश्किल से एक सस्ती सी बग्गी पकड़ के लाता हूं यहाँ पे, है ना। क्योंकि देखो यार किल भी नहीं है तो मैं तमीज से नहीं रुकूँगा। छह किले यार उतरते ही जहाँ उतरे वहाँ पे सिर्फ छह किल मिली तो कद्दू कुछ नहीं होगा। इसलिए मैं बोलता हूँ यार जहाँ पे भी रस करना होगा पूरे जोश के साथ, पूरी तेजी के साथ अंधा रस करना होगा, नहीं तो यार बंदे ठिल जाएँगे और किल के नाम पे कद्दू कुछ नहीं मिलेगा। तो मैं गाड़ी उड़ा देता हूं यहां से।
अब यहाँ पे सीन क्या होता है, ऊपर से चौड़ में तो मैं गाड़ी कूदा देता हूँ, है ना, दो बंदे नॉक करता हूँ, मैं होता हूँ भैया पूरे जोश में, मैं बोलता हूँ यार सबकी पेटी आज ही बनेगी। वैसे मैं ठिलने वाला होता हूँ यहाँ पे, है ना, ये लोग पेल सकते थे, लेकिन हाँ बड़ी मुश्किल से बग्गी पलटती नहीं है और हम जिंदा होते हैं। तो दो बंदों को मैं नीचे नॉक करता हूँ, लेकिन उतने में ही ऊपर वाला बंदा कूदने लगता है। तो देखो भाई को मीटअप करना था, लेकिन यार हम पूरे अपने फुल जोश में थे, तो मुझे कद्दू कुछ नहीं देखता, मैं गोली चलाता हूँ। और जब तक मैं सोचता हूँ कि भाई ये तो कूद रहा है, गोली रोको, तब तक यार बंदा ठिल जाता है। तो हमारे भाई मीटअप करना चाह रहे थे, उसके लिए बहुत बहुत सॉरी यार, भाई जोश में यार बेहोश खो बैठा मैं, इसलिए पेटी बन गई, है ना। और आपको पता ही यार मेरी क्या आदत है भैया, गोली चलनी चाहिए तब तक पेटी ना बने जब तक, और इसी जल्दबाजी में भाई की भी पेटी बन जाती है। खैर वहां पे हम लोग आगे बढ़ते हैं, जॉर्ज की तरफ जा रहे हैं अभी, क्योंकि भाई वहां पे चली है फ्लेयर गन, ठीक है। प्लेन पाथ हजारों मीटर दूर था, जोर से मैं मजाक भी नहीं कर रहा, हजारों मीटर जहां तक मुझे पता है, मतलब पास नहीं था यार, क्योंकि प्लेन पाथ अगर पास होता तो यार तुम्हारा भाई जॉर्ज ही पहुंचा होता। तो मैं भी पहुंच रहा हूं यहां पे, देखते हैं बंदे क्या सीन कर रहे हैं। फ्लेयर वगैरह गिर चुकी है, धुआं बुझ चुका है, लेकिन बंदे जिंदा हैं। और ये जो बेमतलब के अभी मैं रिसक वगैरह ले रहा हूं ना भाई, इन्हीं के चलते यार मेरी पेटी बननी है कभी ना कभी। मतलब गाड़ी फुल रफ्तार में चल रही है, मैं धैड़ पैड़ कूद गया और इतना सारा डैमेज हुआ कि पूछो मत। लेकिन अभी जिंदा है तो बाकियों को भी पेलेंगे। अब जॉर्ज में बंदे अभी भी बैठे पड़े हैं और जहां तक मुझे पता है यार इस बंदे को बोला गया था कि भाई तुम गाड़ी ले आओ, हम जॉर्ज में रुकेंगे, इसलिए भाई की यार रास्ते में ही पेटी बन गई। अब देखो गिल्ली सूट मिल गया, मतलब यार ड्रॉप का माल भी जरूर होगा। और यार मैं थोड़ा बात करना चाहूंगा पोचंकी के लूट की। मतलब ठीक है मैंने पूरा नहीं लूटा, लेकिन अभी तक मुझे सिर्फ सकारिल मिल रखी है, ठीक है। मतलब देखो यार सकारिल सही गन है, लेकिन एम फोर एम फोर यार आपको भी पता ही है, लेकिन कोई नहीं यार, इसी से जुगाड़ भिड़ा के पेलते बंदों को। अब इस बंदे को इतनी जल्दी होती है उस गिल्ली सूट वाले बंदे को रिवाइव करने की कि ये अंधा भगते हुए भगता है, अंधा भगते हुए जाता है, ठीक है। तो इसकी तो मैं रास्ते में ही पेटी बना देता हूं। तो हाँ यार देखो इन लोगों ने उस बंदे को अकेले भेजा था गाड़ी लेने, और इन्हें लग रहा होगा कि भैया ये लोग बच जाएंगे, लेकिन देखो हम हैं ढीठ भाई, कहीं पे भी वो बंदे रस करके ही पेलेंगे। तो सबके पूरी स्क्वाड के तीन बंदे होते हैं यहाँ पे, तो तीनों की पेटी बन चुकी है और भाई को ए डब्ल्यू एम मिल चुकी है, तो यार दिक्कत होनी नहीं चाहिए आगे जाके।
वैसे होगी दिक्कतें। लेकिन इससे पहले कि मैं आगे जाऊं और यार सस्ते नशे से भरा हुआ गेम आपको देखने मिले, हम बैठ बैठ बात कर लेते हैं हमारे स्पॉन्सर की। तो यार इस ऐप या फिर वेबसाइट का नाम है वन एक्स बेट, जो कि एक बहुत बड़ी और ट्रस्टेड बेटिंग वेबसाइट है। इसकी मदद से आप कई सारे स्पोर्ट्स जैसे कि क्रिकेट, फुटबॉल, बास्केटबॉल और भी कई सारे स्पोर्ट्स पे बेट लगा सकते हो। और इसमें आप ई स्पोर्ट्स भी अवेलेबल है, तो आप ई स्पोर्ट्स के मैचेस पे भी बेट लगा सकते हो और अपनी प्रिडिक्शन स्किल्स के थ्रू पैसे अर्न कर सकते हो। साथ ही साथ इसमें आपको कई सारे मिनी गेम्स भैया, छोटे गेम्स देखने को मिलेंगे, तो आपको अगर गेम्स खेलने का शौक है तो आप वो खेल के भी पैसे अर्न कर सकते हो। और इसमें आपको सात हजार रुपए तक का बोनस मिलेगा अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज करते हो, जो कि कमेंट सेक्शन में होगा। तो हाँ यार, आपको आपके पहले डिपॉजिट में सात हजार रुपए तक का बोनस मिलेगा। और इसमें कई सारे ऑप्शन होते हैं पैसे विड्रॉ करने के भैया, पेटीएम, पेपाल, गूगल पाल, हलवा पाल, सब कुछ इसमें अवेलेबल है, तो आप किसी से भी पैसे अपने निकाल सकते हो। तो अगर आपको इस चीज का शौक है तो इस ऐप को ट्राई करना मत भूलना, इसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी बिल्कुल टॉप में। और उसी के साथ मैं आ गया हूं एक और फ्लैट ड्रॉप पे रस करने, है ना। देखो भाई पे ए डब्ल्यू एम है, भाई पे ग्रोजा है, भाई गिल्ली सूट भी है, लेकिन भैया चैन नहीं है, मतलब किल की लालच, किल की भूख अभी तक खत्म नहीं हुई है। तो मैं अपना मुंह और ग्रोजा लेके यहां पे पहुंच जाता हूं फ्लेयर पे। अब देखो आगे ड्रॉप हुआ होता है, मुझे लगता है यार कोई है वहां पे, मैं अंधी फायरिंग करता हूं, ठीक है, लेकिन मुझे पक्का पता नहीं होता कि भाई वहां पे बंदे हैं कि नहीं। और देखो आगे बंदा होता है कि नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन पीछे घरों में बंदे आ जाते हैं। अब इस बंदे को मैं सालों पहले नॉक कर देता, लेकिन यार ये जो सरिये की रेलिंग होती है ना, ये जो सरिये के फट्टे लगे होते हैं ये दरवाजे में यार, इससे बच जाता है बंदा थोड़ी देर के लिए।
के राइट।
आओ मिलके देखें कि यहां पे क्या हुआ। मैंने स्कोप खोला, सर पे रखा, गोली चलाई, खून आया, ठीक है, खून भी निकला, लेकिन यार क्योंकि मेरे ख्याल से उसने गोली पहले चलाई थी तो मैं नॉक हो गया, और जो मैंने गोली चलाई उससे कद्दू कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। सर पे चलाओ, पेट पे चलाओ, नाभि पे चलाओ, टांग पे चलाओ, कोई मतलब नहीं है उसका, ठीक है। चलो ठीक है यार, मतलब आप डैमेज नहीं दे रहे हो pubg यार, मेरी गोली तो वापस कर दो। गोली कम हुई है लेकिन डैमेज नहीं हुआ है भाई, बहुत ही बढ़िया।
<laughs>
भाई कोई भी बंदा नशे करे सस्ते तो इस लेवल के करे, नहीं तो ना करे। मतलब ये बंदा क्या करता है, पहले सिंगल में पेल देता है अपनी एम सात छह दो को, ठीक है, उसके बाद भाई सिंगल गोलियाँ चलाते हैं, फिर भाई दोबारा दबाते हैं, लेकिन यार एम सात छह दो में होता है बरस्ट मोड, ठीक है, मतलब वो होता है ना दो दो गोली निकलती है, तो भाई कतई बरस्ट मोड में गोलियाँ पेलते हैं। और देखो मैं भी इतना ढीठ, मैंने ये नहीं कि भाई मैं जाके रिलोड कर दूँ अपनी ग्रोजा को, नहीं भाई ए डब्ल्यू एम से ही पेलना है। चलो गलती से बच गया मैं यहाँ पे, भाई गन रिलोड पे चल गई उस बंदे की, नहीं तो यार मेरी पेटी मिलती यहाँ पे। खैर एक और बंदा होता है यहाँ, और हमारे ये भाई भी कतई सोलो वर्सेस स्क्वाड खेल के इधर पे आते हैं, या इसकी टीम पीछे होगी जिसे मैं जा ही रहा हूं पेलने। खैर जो भी होता है इस बंदे की पेटी बनाते हैं, इस भाई पे भी ग्रोजा वगैरह पड़ी होती है, तो हाँ यार ये बंदा भी कतई रस रुस करके खेल रहा था। और हाँ भाई लोग, तुम्हारा भाई अभी पोको का गिव अवे कर रहा है कतई रिहो टीवी में, और वहां पे डेली लाइव स्ट्रीम होती है रात के नौ बजे से। अगर नेट नशे ना दे तो, तो भाई को फॉलो करना मत भूलना यार, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी, वो भी बिल्कुल टॉप में होगी मेरे ख्याल से। खैर उसके बाद इसकी पेटी बनाने के बाद हम आगे बढ़ते हैं और इसके बंदे मिलते हैं।
चैलेंज भाई वन एचपी है वन एचपी है।
अब ये वाली टीम ये कीचड़ के किनारे न जाने क्या कर रही होती है ना, नदी तो है नहीं ये, कीचड़ किनारे बंदे रुके पड़े होते हैं, तुम्हारे भाई पे ए डब्ल्यू एम है तो मैं चौड़ में रस करता हूं। और इसके बाद मैं एक के बाद एक दो हेडशॉट पेलता हूं, दो बंदे नॉक और एक बंदे की पेटी भी बन जाती है। तो यार अब आगे कैसे ना जाएं, तो मेरे ख्याल से एक ही बंदा बचा पड़ा है जो कि भाई कतई जहरी नेट करता है। मतलब देखो ये सस्ते पत-, पत्थर के पीछे मैं आ गया हूं कीचड़ के बगल में, और बंदा नेट नूट करने लगता है मेरे पे। और इस भाई का नेट भी मेरे तरह कतई सस्ता होता है, है ना, क्योंकि मेरे नेट भी देख लो यार, ये मैंने नेट किया न जाने कहां जाके फटेगा ये। खैर वो पहला नेट गलत करता है, लेकिन यार क्या पता वो अगला नेट मेरे मुंह पे फेंक दे, तो मैं इस पेड़ के पीछे आ जाता हूँ। भैया लंबा चौड़ा पेड़ है तो कवर बढ़िया मिलेगा। और भाई लोग तैयार हो जाओ क्योंकि जो होने वाला है ना, ठीक है वो तुक्के में होगा, लेकिन मजा आएगा बिल्कुल ही।
स्मोक कर रहा हूँ।
बहुत नाइस।
अब यहाँ पे जो भी होता है भाई सब कुछ तुक्के में और गलती से होता है, हेडशॉट से लेकर नेट तक। मतलब देखो मुझे लग ही रहा था कि भाई नेट नहीं फटेगा, है ना, गलती से फट गया। तो मैं बनाने लगा था ये जो ये क्या है भाई, ये बर्फ के गोले से भैया ये जो पहाड़ खड़ा उठता है ना भाई, मैंने बोला यार इनका पीछा कवर ले लेके भाई कतई रस कर दूंगा। खैर नेट से बंदा फट जाता है जो कि काफी बढ़िया है, मतलब कभी-कभी हो जाती है ऐसी चीजें, अच्छा टैप लगता है बिल्कुल ही। और देखो ये जो ये क्या है भाई, ये बर्फ के गोले यार, इनसे जो आखिर में गलत सीन होंगे ना यार, मतलब आपको एक बहुत ही अलग तरीका, अलग इस्तेमाल देखने को मिलेगा इनका, ठीक है। मतलब कवर से कवर लेके आगे रस करने में इस्तेमाल आते हैं, टाइम पास करने में इस्तेमाल आते हैं, टाइम फोड़ने में इस्तेमाल आते हैं, बकवास बैग की स्पेस भरने में इस्तेमाल आते हैं। लेकिन यार जो इस मैच में होगा वो कतई गलत और नशीला होगा। तो देखो मैं फिर से बग्गी उठाता हूँ क्योंकि यार पेट्रोल वगैरह खत्म हो जाता है, दूसरी गाड़ी लेते हैं और सामने गटका गुटका में रस कर रहे हैं क्योंकि यार यहाँ पे बंदे होंगे बचे हुए, जोन काफी छोटा हो चुका है और पूरी स्क्वाड बैठी होती है यहाँ। अब यहाँ ऊपर मुझे सिर्फ एक बंदा दिखता है, मैं चौड़ में अंदर घुस जाता हूँ और जैसे ही अंदर घुसता हूँ ना भैया कतई चार बंदों के फुटस्टेप आते हैं, तो हमें घेर लिया गया है और पेलने की कोशिश की जा रही है।
पड़े पे कर दिया अंदर।
तो इस स्क्वाड के तीन बंदे तो मैं पेल चुका हूं, लेकिन एक बंदा अभी भी बाकी है और यार फुट स्टेप उसके भी आ चुके हैं हमें। अब इन भाई को लग रहा होता है यार कि ये समूह में रिवाइव पेल ले हैं इसलिए ये सुरक्षित हैं, ठीक है, लेकिन है हम भाई ढीठ कतई। मैं चढ़ता हूं छत में भाई, छत से काम नहीं चलता तो छत का छज्जा होता है ना वहां पे खड़ा हो जाता हूं। मैं देखता हूं यार बंदा मासूमी से रिवाइव पेल रहा है, मतलब एक शेर वाला, शेर है क्या है भाई, उसके कपड़े वाला बंदा एक मैंने बाहर नॉक किया था तो भाई उसी को रिवाइव कर रहे थे। जहां तक मुझे पता है यार मैं पीक पाक करता हूं और आराम से पेटी बना देता हूं। तो यहाँ पे भी पूरे चार बंदे बचे पड़े होते, चारों के चारों की पेटी बन गई है। लूट की मुझे कद्दू कोई जरूरत नहीं है, लेकिन यार वो जो आदत होती है ना, जैसी एक बंदे की पेटी बनाई उसका देखना कि भाई इसकी पेटी में है क्या, मतलब होता है ना भाई यार मुझे पता करना है कि बंदे की पेटी में है क्या, तो उस, इसीलिए मैं फालतू में पेटियां खोलता हूं, कद्दू कुछ नहीं मिलता मेरे काम का, एमओ मो लेके भग लेता हूं मैं। तो आगे की तरफ जा रहा हूं, हमारे भाई चिल्लाते भैया कतई जहर लैग हो रहा है, है ना, लैग लूग होता है यार, जब भी बंदे आसपास होते हैं तो आपको भी पता है यार लैग लूग दबा के होता है। तो आगे की तरफ बढ़ रहे हैं, आगे गोलियां धैड़ पैड़ चल रही है, मैं गाड़ी सीधा ठोकता हूं, अंदर घुसता हूं और तैयार हो जाता हूं किल चोरी करने के लिए।
लेकिन मैं काफ़ी लेट आता हूँ तो यार अपनी अपनी मेहनत से ही बंदे पेलने पड़ेंगे, चोरी नहीं कर पाऊंगा मैं अभी किल। और देखो वो जो सस्ता घर है ना आगे, कहीं पे भी फंसो लेकिन उसमें मत फंसना क्योंकि वो हद से ज्यादा गलत जगह है।
अबे वो अबे यार। ना ना है है है, है। बाहर लेट गया साला बाहर। ओ भाई। नूब भाई साहब।
और इसी के साथ यहाँ पे भी चार बंदे बैठे होते हैं, चारों के चारों की पेटी बना दी जाती है। और वो बंदा बाहर जाके मेरे ख्याल से उसके आग लग जाती है, तो वो बंदा बाहर जाके कतई झाड़ी में लेट जाता है। और मैं देखता हूँ यार क्यों ना इसे स्नाइपर से मारा जाए बगैर स्कोप खोले, वो होता है ना नो स्कोप, क्यों ना इसे नो स्कोप मारा जाए। और यार लगती भी सीधा सर पे है। और इस मैच के बाद जब मैं लोबी पहुंचता हूं ना यार, वहां पे लिखा आता है कि भैया तुम बन गए हो वेपन मास्टर, कतई जहर। मतलब मुझे खुद नहीं पता होता कि भाई मैं सारी चीजें इस्तेमाल कर चुका हूं इस मैच में। जब मैं टाइटल देखता हूं और याद करता हूं यार, तब पता चलता है कि हाँ भाई पूरा सब कुछ इस्तेमाल करके मैं सारे बंदे पेल चुका हूं। ठीक है, शॉटगन से पेल दिया भैया, स्नाइपर से पेल दिया, नेट डूट पटका दिए, गाड़ी एक बोट के ऊपर चलाई थी कतई रोझोक की पहाड़ी में, तो हाँ यार वो किल भी हो चुकी है। मैं बोलता हूँ बढ़िया यार। और हाँ आप सही समझे, मैं इतना आलसी था कि मैंने अभी तक वेपन मास्टर वाला मिशन भी नहीं किया था, लेकिन कोई नहीं यार, मिल गया तो सही है। तो भाई लोग यार अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं पेला है तो यार यही टाइम है, यही मौका है, पेल के रख दो लाइक के बटन को। और अगर आपने भी वेपन मास्टर कर लिया है तो यार मुझे कमेंट में जरूर बताना, और ये बताना कि आपने जान के किया या गलती से हो गया, क्योंकि यार जहां तक मैं देख रहा हूं ना भाई, मेरी जिंदगी में सारी चीजें यार गलती से ही हो रही है। ठीक है, मैं देखता हूँ भैया वेपन मास्टर, मैं बोलता हूँ बढ़िया यार, मतलब गेम प्ले भी मिल गया, वेपन मास्टर भी बन चुके हैं, तो और क्या चाहिए जिंदगी में। खैर वो सब छोड़ो, यहाँ पे बस एक ही बंदा बाकी है जो कि यार आपको भी पता है मुझे भी पता है, सांप बन रखा है। और देखो सांप का चक्कर मौत से टक्कर मैं हर बार बोलता हूं, लेकिन यार इस बार वो अपने आप ही अपनी मौत दिलवाने वाला होता है। देखो क्या ही सीन होते हैं।
ये तो ऊपर जा रहा है भाई। दूसरे साइड बैठना पड़ेगा रुको। रुको रुको। रुको रुको मत मारो। इधर है वो।
Enemies ahead!
ओ।
और हमारे भाई कतई ज्यादा मेहनत कर रहे हैं यार, ग्रोजा पटका रखी है। और देखो यार, क्योंकि जो होगा ना बहुत ही गलत होगा।
वहीं पे। अपने आप पे चढ़ दी क्या?
और यार ये जो गलत सीन हुए ना भाई यार किसी के साथ ना हो ज़िंदगी में, मतलब इससे ज़्यादा गलत और नशीला क्या हो सकता है। मतलब हमारे भाई बने होते हैं कतई सांप, ठीक है। वो बोलता है, बंदा बोलता है कि यार आज तो भाई मैं जलती बोतल में आग फेंकूँगा, जला के रख दूँगा, झाड़ी घास जंगल सब कुछ मैं ही जलाऊँगा, ठीक है भाई। मोली उठाता है हाथ में, मैं स्कोप खुल के सब कुछ देख रहा हूँ यहाँ से, ठीक है भाई। मोली उठाते हैं लेकिन उतने में ही हमारे टीममेट क्या करते हैं, सामने फेंक देते हैं बर्फ का गोला, ठीक है। बर्फ का गोला फटता है, वहाँ पे वो चट्टान खड़ी हो जाती है और जैसी भाई मोली छोड़ते हैं ना यार, वो आग की बोतल जाके उस बर्फ की चट्टान में लगती है और आग वहीं फैल जाती है भाई, खुद को जला लेते हैं, खुद को जला लेते हैं भाई। ये चीज मैंने अपनी जिंदगी में पहली बार ही देखी, मतलब यार कमाल है भैया। मतलब देखो ये चीज मुझे इतनी पसंद नहीं थी, ये जो बर्फ की चट्टान होती है, लेकिन इस मैच के बाद यार मजा टैप ही आ गया। तो हाँ भाई लोग यार, अगर आपने अभी तक लाइक नहीं पेला है वीडियो को यार, इस गलत सीन के लिए बनता है यार, लाइक पेल के रख दो लाइक के बटन को। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार सब सब्सक्राइब करो और भी ऐसे ही गलत सीन और सस्ती कमेंट्री के लिए। और जाते जाते वन एक्स बेट चेकआउट करना मत भूलना यार, उसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी बिल्कुल टॉप में। तो आज की वीडियो में इतना ही भाई लोग यार, कल मिलते हैं, बाय बाय।